हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to automatically generate text with OpenRouter. तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम गूगल शीट्स और OpenRouter, जो कि एक एआई एप्लीकेशन है, इन दोनों को कनेक्ट कर सकते हैं कि जैसे आप गूगल शीट में कोई नया टाइटल ऐड करेंगे अपनी रो में तो ऑटोमेटिकली इस टाइटल पे OpenRouter एक कंटेंट जनरेट कर देगा और फिर यही सेम कंटेंट आपकी गूगल शीट में अपने आप ऐड भी हो जाएगा। जी हाँ, और ये पूरी प्रोसेस आप automate कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, गूगल शीट्स और OpenRouter के बीच में कनेक्शन, एक इंटीग्रेशन बना के। इस पर आपकी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी गूगल शीट। इस पर जैसे आप कोई नई रो ऐड करेंगे, मतलब कोई नया टाइटल ऐड करेंगे, तो ऑटोमेटिकली फर्स्ट एक्शन एप्लीकेशन मतलब OpenRouter सेम टाइटल पे कंटेंट कर देगा जनरेट, और फिर वही सेम कंटेंट आपकी गूगल शीट पर जाके हो जाएगा अपडेट। तो आप कैसा बना सकते हो इस पूरे automation को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं गूगल शीट्स और OpenRouter को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे।
तो चलिए बनाते हैं एक ऐसा automation गूगल शीट्स और OpenRouter के बीच में कि जैसे आप गूगल शीट की रो में कोई नया टाइटल ऐड करेंगे तो ऑटोमेटिकली इस टाइटल पे एक कंटेंट जनरेट हो जाएगा और ऐड हो जाएगा हमारी गूगल शीट में। अब ये पूरी प्रोसेस हम automate करेंगे Pabbly Connect की मदद से OpenRouter, जो कि एक एआई एप्लीकेशन है, और गूगल शीट्स के बीच में कनेक्शन बना के। तो चलते हैं न्यू टैब पे। आप देख सकते हैं यह है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग software है जहां आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट integrate कर सकते हैं। अगर आप एक नई यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे 100 फ्री टास्क ऐसे automation क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये पांच मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही अब आपके सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद हमको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट वर्कफ्लो पे, और एक नया वर्कफ्लो हमको यहाँ पे बनाना है। जैसे आप क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूं automatically generate text with openrouter। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपको चूज करना है वो पर्टिकुलर फोल्डर जिस पर आप ये नया वर्कफ्लो बनाना चाहते हैं। फोल्डर चूज करने के बाद क्लिक करना आपको क्रिएट पे, और जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस जिनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा automation आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर बेस्ड होते हैं। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। अब ट्रिगर और एक्शन को और अच्छे से समझने के लिए हमको जानना होगा कि आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, मतलब आज हम क्या करना चाहते हैं। तो देखिए आज का हमारा ऑब्जेक्टिव है कि जब भी मैं अपनी गूगल शीट में कोई नया टाइटल ऐड करता हूं तो ऑटोमेटिकली मैं चाहता हूं उस टाइटल पे कंटेंट जनरेट हो जाए।
ये है मेरी एक स्प्रेडशीट जिसका नाम है कंटेंट राइटिंग। यहाँ पे मैंने दो कॉलम्स बनाए, एक है कॉलम ए, एक है कॉलम बी। कॉलम ए में मैं सारे टाइटल सेट करता हूँ। मैं चाहता हूँ जैसे ही यहाँ पे मैं कोई नया टाइटल ऐड करूँ इस रो में तो ऑटोमेटिकली इस टाइटल पे कंटेंट जनरेट हो जाए और ऐड हो जाए कॉलम बी में जाके। अब जो कंटेंट जनरेट होगा वो जनरेट होगा OpenRouter की मदद से। अब देखिए मैं जाऊंगा Pabbly Connect पे, सबसे पहले चूज करूंगा अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन जिसका नाम है गूगल शीट। गूगल शीट पे जैसे कोई नया टाइटल ऐड होगा इंस्टेंटली हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर होगा, OpenRouter से उस पर कंटेंट जनरेट होगा और वही सेम कंटेंट जाके अपडेट हो जाएगा इस पर्टिकुलर सेल में। तो हम वापस जाएंगे Pabbly Connect पे, चूज करी मैंने अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन। हमारी फर्स्ट एक्शन एप्लीकेशन होगी OpenRouter. यहाँ से मैं चूज करूंगा अपनी first action application OpenRouter, और जो हमारी लास्ट एक्शन एप्लीकेशन होगी वो होगी वापस गूगल शीट। यहाँ से मैं चूज करूंगा अपनी last action application Google sheet. अब देखिए OpenRouter और गूगल शीट दोनों के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, इसलिए हम यूज कर रहे हैं Pabbly Connect का। तो सबसे पहले जो हमारी स्प्रेडशीट जो हमने क्रिएट करके रखी जिसमें हम सारे टाइटल ऐड करते हैं, वो स्प्रेडशीट मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। तो जो हमारा ट्रिगर इवेंट होगा वो होगा न्यू और अपडेटेड स्प्रेडशीट रो। मतलब जैसे ही आप अपनी गूगल शीट में कोई नई रो ऐड करेंगे इंस्टेंटली आपका वर्कफ्लो ट्रिगर हो जाएगा। और देखिए अब गूगल शीट को Pabbly Connect से कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे हमको दिया है वेबहुक यूआरएल। वेबहुक यूआरएल का काम होता है दो एप्लीकेशंस के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना, ये एज अ ब्रिज की तरह करता है एक्ट। अब जो भी आप अपनी गूगल शीट पर टाइटल ऐड कर रहे हैं, जो भी नई डिटेल्स ऐड कर रहे हैं, वो Pabbly Connect अपने पास कैप्चर करेगा इस वेबहुक यूआरएल की मदद से। तो ये जो वेबहुक यूआरएल है ये आपको कॉपी करना है और फिर आपको फॉलो करने हैं ये सारे इंस्ट्रक्शंस। तो आपको जाना है अपनी गूगल शीट पे, फिर आपको जाना है एक्सटेंशंस पे, फिर आपको जाना है एडॉन्स पे और क्लिक करना है गेट एडॉन्स पे। इसके बाद आपके सामने ओपन होगा गूगल वर्कस्पेस मार्केट प्लेस। इसके सर्च बार में आपको यहाँ पे सर्च करना है Pabbly Connect वेबहुक्स। अब देखिए Pabbly Connect वेबहुक्स मेरे सिस्टम में तो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, अगर आपके सिस्टम में इंस्टॉल नहीं है तो आप इसको इंस्टॉल करें, तभी आपकी गूगल शीट Pabbly Connect से कनेक्ट हो पाएगी। जैसे आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे फिर आपको अपनी स्प्रेडशीट करनी है रिफ्रेश, और रिफ्रेश करने के बाद आपको वापस क्लिक करना है एक्सटेंशंस पे। तो देखिए Pabbly Connect वेबहुक्स आपको बॉटम पे शो होने लगेंगे। इसके बाद आपको क्लिक करना है इसके इनिशियल सेटअप पे। इनिशियल सेटअप पे क्लिक करते ही आपसे यहाँ पे पूछ रहा है वेबहुक यूआरएल और ट्रिगर कॉलम। तो Pabbly Connect पे एक वेबहुक यूआरएल आपको मिला था, ये सेम वेबहुक यूआरएल आपको कॉपी करना है, वापस जाना अपनी स्प्रेडशीट पे और यहाँ पे इसको करना है पेस्ट। इस वेबहुक यूआरएल की मदद से जो भी इस गूगल शीट की फर्स्ट रो का डेटा है वो Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। और ट्रिगर कॉलम होता है हमारी स्प्रेडशीट का लास्ट अपडेटेड कॉलम, जहाँ पे आपने लास्ट बार कोई डेटा फिल किया था। तो देखिए जो हमारा ट्रिगर कॉलम है वो है कॉलम ए। कॉलम ए के बाद कोई भी कॉलम है मैंने कोई डेटा एंटर नहीं किया है, तो जो हमारा ट्रिगर कॉलम होगा वो होगा कॉलम ए।
अब मैं जैसे सेंड टेस्ट पे क्लिक करूंगा तो इस गूगल शीट की फर्स्ट रो का डेटा कॉलम ए तक Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या लिखा रहा है, टेस्ट डेटा सेंड सक्सेसफुली। इसका मतलब जो टाइटल है जिस पर हमको कंटेंट जनरेट करना है वो टाइटल और इस गूगल शीट की ए रो का डेटा Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लिया है। अब आपको क्लिक करना है सबमिट पे और जो सेटअप है इसको यहाँ पे मैंने कॉन्फ़िगर कर दिया। अब ये विंडो आपको करनी है बंद। इसके बाद आपको एक स्टेप और करनी है, आपको वापस जाना है एक्सटेंशन पे, वापस जाना है Pabbly Connect वेबहुक्स पे और सेंड ऑन इवेंट का ऑप्शन आपको जरूर टिक करना है। सेंड ऑन इवेंट का ऑप्शन इसलिए जरूरी होता है क्योंकि जब भी आप अपनी गूगल शीट में कोई नई रो ऐड करेंगे तो ऑटोमेटिकली नई रो का डेटा Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। अब जैसे आपको नया टाइटल इस गूगल शीट में ऐड करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो टाइटल Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो चलते हैं हम Pabbly Connect पे और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। तो ट्रिगर कॉलम था हमारा कॉलम ए, कॉलम ए का पूरा डेटा उस स्प्रेडशीट का Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लिया। तो ये है हमारा title the future of transportation और इस टाइटल में मेरे को एक कंटेंट करना है जनरेट। तो अभी जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो वर्क कर रहा है। हमने गूगल शीट्स को सक्सेसफुली कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब जैसे अपनी गूगल शीट में कोई नया टाइटल ऐड करेंगे ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। अब सेम टाइटल पे हम OpenRouter से एक कंटेंट जनरेट करवाना चाहते हैं तो एक्शन इवेंट हमारा होगा क्रिएट चैट कंप्लीशन। क्लिक करना आपको कनेक्ट पे और अब OpenRouter का अकाउंट हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से। तो जाना आपको ऐड न्यू कनेक्शन पे और ऐड न्यू कनेक्शन पे जाते ही आपसे यहाँ पे पूछेगा टोकन। अब ये टोकन आपको कहाँ से मिलेगा, इसके लिए आपको जाना अपने OpenRouter के अकाउंट पे, क्लिक करना आपको अकाउंट पे और अकाउंट पे क्लिक करने के बाद आपको जाना है कीज पे और एक नई की आपको यहाँ पे करनी है जनरेट। तो क्लिक करिएगा आप क्रिएट की पे और इस की को आपको देना है एक नेम। तो मान लीजिए मैं इसको नाम देता हूँ टेस्ट, क्लिक करूंगा मैं क्रिएट पे और देखिए एक नई की यहाँ पे जनरेट हो चुकी है। ये सेम एपीआई की आपको करनी है कॉपी, जाना है वापस Pabbly Connect पे, टोकन में करना है इसको पेस्ट और जैसे आप सेव पे क्लिक करेंगे OpenRouter का अकाउंट कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। और देखिए हमारा अकाउंट यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। अब अकाउंट कनेक्ट होने के बाद सबसे पहले हमको फिल करना है एआई साइट यूआरएल। कोई भी एआई साइट का यूआरएल आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। मैं डायरेक्टली यही वाला यूआरएल कॉपी करूंगा और यहाँ पे कर दूंगा इसको पेस्ट। इसके बाद हमको चूज करना है मॉडल। तो मॉडल हमारा रहेगा OpenRouter स्लैश ऑटो, मतलब ऑटोमेटिकली मैं चाहता हूं मेरा मॉडल सिलेक्ट हो जाए। साइट मेरे पास नहीं है इसलिए साइट नेम मैं छोड़ दूंगा ब्लैंक या मैंडेटरी फील्ड नहीं है। रोल मेरा रहेगा यूजर, फिर आता है कंटेंट यूजर, मतलब यहाँ पे हमको देनी है कमांड कि हम OpenRouter से क्या कराना चाहते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ अपनी कमांड। तो देखिए यहाँ पे मैंने कमांड टाइप कर दिया, write me a short content on, और टॉपिक हमको गूगल शीट से पहले ही मिल चुका है तो हम यूज करेंगे यहाँ पे मैपिंग का। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन से, मतलब गूगल शीट से, इसी रिस्पॉन्स का यूज मैं यहाँ पे कर लूंगा, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। तो देखिए मैपिंग कैसे की जाती है, write me a short content on, तो जो टॉपिक है उसको हम करेंगे मैप। क्लिक करेंगे हम इस ब्लैंक फील्ड पे। गूगल शीट जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पर जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स आपको मिला था आपके ट्रिगर एप्लीकेशन से वो पूरा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो ये था हमारा टाइटल, इसको मैंने यहाँ पे कर दिया मैप। मैं चाहता हूँ इस पर्टिकुलर टाइटल पे ऑटोमेटिकली OpenRouter एक कंटेंट कर दे जनरेट। अब ये डेटा यहाँ पे मैंने मैप इसलिए किया है क्योंकि जो भी डेटा हम यहाँ पे मैप करते हैं वो डेटा ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाता है चेंज। इसका मतलब जैसे आप गूगल शीट में कोई नया टाइटल ऐड करेंगे कंटेंट के लिए तो ऑटोमेटिकली वो सेम टाइटल यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट, हमारा वर्कफ्लो का ट्रिगर, और ऑटोमेटिकली उस नए टाइटल पे एक कंटेंट कर देगा जनरेट OpenRouter. इसलिए मैपिंग करना होती है जरूरी प्रोसेस। अब मैं क्लिक करूंगा सेव एंड सेंड टेस्ट इसकी बटन पे और आप देखेंगे इस टाइटल पे एक नया कंटेंट हो जाएगा जनरेट। और देखिए एपीआई रिस्पॉन्स हमको यहाँ पे रिसीव हो चुका है। देखिए एक नया कंटेंट यहाँ पे पूरा जनरेट हो चुका है इस पर्टिकुलर टाइटल पे। इसका मतलब जो हमारी फर्स्ट एक्शन एप्लीकेशन है वो सही से काम कर रही है। हमने OpenRouter के अकाउंट को सक्सेसफुली कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब जैसे आप कोई गूगल शीट में नया टाइटल ऐड करेंगे ऑटोमेटिकली OpenRouter उस पर कंटेंट कर देगा जनरेट। अब ये सेम कंटेंट हमको अपडेट करना हमारी गूगल शीट के कॉलम बी में। तो वापस जाएंगे हम Pabbly Connect पे और अब मैं चूज करूंगा अपनी last action application Google sheet, और एक्शन इवेंट हमारा इस बार होगा अपडेट सेल वैल्यू, क्योंकि हम अपडेट करना चाहते हैं सेल वैल्यू को, मतलब ये जो हमारा कॉलम है कॉलम बी, इस पे हम नई वैल्यू ऐड करना चाहते हैं। तो जाएंगे हम Pabbly Connect पे, क्लिक करूंगा मैं कनेक्ट पे, सिलेक्ट रखूंगा मैं एग्जिस्टिंग कनेक्शन, क्योंकि पहले ही मैं गूगल शीट को कनेक्ट कर चुका हूं Pabbly Connect से। और आप देखेंगे जो हमारा गूगल का अकाउंट है वो कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। अब अकाउंट कनेक्ट होने के बाद सबसे पहले आपको चूज करनी है अपनी स्प्रेडशीट कि किस पर्टिकुलर स्प्रेडशीट में आप सेल वैल्यू अपडेट करना चाहते हैं। तो देखिए जो मेरी स्प्रेडशीट का नेम है उसका नाम है कंटेंट राइटिंग। तो जाऊंगा मैं Pabbly Connect पे, चूज करूंगा अपनी स्प्रेडशीट कंटेंट राइटिंग। शीट हमारा सिस्टम ऑटोमेटिकली कर लेगा डिटेक्ट, क्योंकि एक ही शीट मैंने यहाँ पे क्रिएट करके रखी है। तो वापस जाएंगे हम Pabbly Connect पे। अब हमको चूज करनी है रेंज, मतलब जो आप सेल वैल्यू अपडेट करना चाहते हैं उसकी रेंज क्या है। और रेंज हम कैसे देखेंगे, कॉलम नेम और रो इंडेक्स को जोड़ के हमको यहाँ पे फिल करनी है रेंज। तो वापस जाएंगे हमारी स्प्रेडशीट पे। तो देखिए जो मेरा कॉलम है, कॉलम हमारा रहेगा कॉलम बी, क्योंकि जब भी कोई नया टाइटल मैं यहाँ पे ऐड करूंगा तो उसका जो कंटेंट है वो कॉलम बी में जाके ही ऐड होगा। तो हम जाएंगे Pabbly Connect पे, रेंज में मैं यहाँ पे टाइप करूंगा कॉलम बी, पर जो रो इंडेक्स है वो हमेशा होता रहेगा चेंज। आप देख सकते हैं क्योंकि अभी जो टाइटल मैंने ऐड किया है वो है रो टू में, पर आगे चल के अगर मान लीजिए मैं टाइटल ऐड करूंगा रो फाइव में, तो मैं चाहता हूं रो फाइव के सामने ही इसी टाइटल पे एक नया कंटेंट जनरेट हो, इसलिए जो रो इंडेक्स है वो हमेशा होता रहेगा चेंज। तो रो इंडेक्स मैं यहाँ पे कर दूंगा, मैं जाऊंगा गूगल शीट पे और ये था हमारा रो इंडेक्स टू। अब क्या होगा, जब भी हमारा वर्कफ्लो रन करेगा एक OpenRouter से कोई नया कंटेंट जनरेट होगा तो ऑटोमेटिकली वो सेम कंटेंट कॉलम बी में तो जाके ऐड होगा, पर जो उसकी रो है वो हमेशा नए डेटा से चेंज होती रहेगी। मतलब आपने जैसे टाइटल रो नाइन में ऐड किया है तो ऑटोमेटिकली रो नाइन के सामने ही उसका कंटेंट यहाँ पे जनरेट होगा और ऐड होगा इस पर्टिकुलर रो में।
इसलिए मैंने यहाँ पे इसको करा है रो इंडेक्स को मैप। अब आती है हमारी वैल्यू, तो वैल्यू हमको पहले ही मिल चुकी है OpenRouter से। मैंने एक पूरी वैल्यू जनरेट करी थी, कंटेंट जनरेट किया था, वही कंटेंट मैं यहाँ पे कर दूंगा मैप। अब देखिए जैसे मैं सेव एंड सेंड टेस्ट इसके बटन पे क्लिक करूंगा, ऑटोमेटिकली डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है, इसका मतलब ये डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो चुकी है गूगल शीट में। अब देखिए यहाँ पे भी मैंने मैपिंग का यूज इसलिए किया है क्योंकि जब भी OpenRouter से कोई नया कंटेंट जनरेट होगा तो ऑटोमेटिकली वो नया कंटेंट जनरेट होके गूगल शीट में ऐड हो जाएगा। तो चलते हैं हमारी अब गूगल शीट पे, और देखिए आप देख सकते हैं title the future of transportation पे ऑटोमेटिकली कंटेंट यहाँ पे जनरेट होके ऐड हो चुका है हमारी गूगल शीट में। इसका मतलब जो automation हमने बनाया है Pabbly Connect पे वो सही से काम कर रहा है। सिंपली तीन स्टेप में हमने पूरा automation बना दिया जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। अब आप जैसे अपनी गूगल शीट पे कोई नई रो ऐड करेंगे, कोई नया टाइटल ऐड करेंगे, ऑटोमेटिकली उस नए टाइटल पे कंटेंट जनरेट हो जाएगा और ऐड हो जाएगा आपकी गूगल शीट के कॉलम बी में। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.